हेलो एवरीवन, तो now I am back. बेटा आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं यहाँ पे आपकी क्लास 10 का एक नया चैप्टर जिसका नाम है arithmetic progression. इसको हम शॉर्टकट में कहते हैं ap. बेटा आप लोगों की एक काफी डिमांड थी कि सर जब आप क्लास 10 का बैच पढ़ा रहे थे उस समय ये चैप्टर आपने मिस कर दिया था arithmetic progression, तो आप इसको करा दीजिए। तो बेटा आज मैं इसको कराने जा रहा हूं, विश्वास करो आप पेन और कॉपी निकाले कहीं कोने में बैठ जाओ, मेरे साथ आप लग जाओ। अगले एक घंटे में इस ap से रिलेटेड जितने भी बेसिक, आपको पता है अगर पहली वीडियो है तो पहली वीडियो तो यानी कि बेसिक ही होगी, तो इसमें जितने भी बेसिक क्वेश्चन बनते हैं स्टार्टिंग में सारा मैं सब कुछ कवर करा दूंगा कि ap है क्या, ap का nth terms क्या है, कैसे सम निकालते हैं, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ap हम क्यों पढ़ते हैं। आप केवल कॉपी और पेन निकाल के आराम से कहीं कोने बैठ जाओ। आइए शुरू करते हैं बेटा, बड़ा ही मजा आने वाला है, बहुत ही मजा आएगा। तो सारे में जितनी अब ट्रिक यहाँ पे जितनी मैं आपको बातें बताता हूँ, आपको केवल लिखना है, समझना है, चाहे जो सवाल आ जाए। स्टार्टिंग के हो सकता है चालीस से चालीस मिनट भी लग सकता है। पूरा मैं इस ap class 10 का जितना भी चैप्टर है पूरा मैं पहले बेसिक कवर करूंगा। क्या कवर करूंगा? बेसिक कवर करूंगा। तो आओ बेटा हम लोग चालू करते हैं, एकदम शुरू करते हैं अपना चैप्टर ap. तो सबसे पहला सवाल यह है कि बेटा ap है क्या, ap क्या है बेटा, ध्यान से सुनो। सबसे पहले हमें यह समझना होगा बेटा ap है क्या, हम ये समझेंगे। फिर उसके जस्ट बाद मैं आपको बताता हूं कि ap की नीड क्या है। देखिए ap क्या है बेटा, आप लोग एक चीज तो जानते होंगे कि सीक्वेंस क्या होता है। सीक्वेंस, सीक्वेंस, सीक्वेंस क्या होता है बेटा, जैसे कोई नंबर लिखिए ऐसे, जैसे मान लो 2 4 6 8 10 ऐसे 12 डाटा मैंने लिख दिया। आप इसको सीरीज भी बोल सकते हैं, श्रेणी हिंदी बच्चे बोल सकते हैं। तो यार सबसे पहले हमें ये पता करना पड़ेगा कि ये जो लिखा है क्या ये ap है या नहीं है। देखो बेटा ap है या नहीं है, धीरे धीरे हम समझेंगे सारी बातों को। जैसे ये सीरीज लिखी है ap है या नहीं है, तो बेटा एक हैबिट डालो, एक हैबिट डालो मेरे साथ क्या, कि अगर कामा में ऐसे कोई चीज, ऐसे कोई सीरीज लिखी है तो पहले वाले को आप टी वन बोलेंगे, दूसरे वाले को टी टू बोलेंगे, इसको टी थ्री बोलेंगे, टी फोर बोलेंगे, इसी तरीके से आके आप लोग चलते रहेंगे। अगर ये ap है, यानी अगर ये ap है तो एक बात तुमको यहां पे दिखाई देगी क्या, कि जो T two minus T one और बेटा टी थ्री माइनस का टी टू है, ये बेटा दोनों तरफ बराबर आएगा। एक एक चीज लेके चलना है बेटा, एक एक चीज लेके चलना है, एक एक चीज लेकर के, ये टी थ्री लिखा हुआ है। चेक करो टी टू कितना बेटा है पास में 4 माइनस का टी वन कितना है पास में 2 इक्वल टू टी थ्री कितना हमारे पास बेटा है 6 माइनस का टी वन कितना है पास बेटा 4। यहां देखिए ध्यान से 2 आएगा, 6 से 4 निकल जाए कितना है पास में आएगा 2 आएगा। दोनों तरफ 2 2 आ रहा है, तो हम डंके की चोट पे कह सकते हैं कि ये जो हमारे पास लिखी हुई है ये बेटा ap है।
अब मैं आपको बताता हूं कि अगर बेटा ये कोई, अब शॉर्टकट बताता हूं, ये तो मैंने एक तरीका हो गया कि आप T one T two T three मान के देख लीजिए, T two minus T one equal to T three minus T two कर आ रहा है, दोनों तरफ लेफ्ट और राइट बराबर आ रहा है, तो इसको हम डंके की चोट पे कह देंगे कि हमारे पास क्या है, वो ap है। ठीक है बेटा, बहुत अच्छा समझ में आ गया। एक शॉर्टकट तरीका और भी है ap चेक करने का बेटा, वो शॉर्टकट तरीका क्या है सुनो ध्यान से बेटा। अगर कोई भी चीज ap लिखी है तो इनके कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव, इसको हिंदी में बोलते हैं क्रमागत, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव आप नंबर ले लीजिए, टर्म ले लीजिए, इसको टर्म भी बोलते हैं, ये पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म, चौथा टर्म, कोई दो कॉन्जिक्यूटिव, कॉन्जिक्यूटिव मतलब एक के बाद जस्ट दूसरा वाला, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर ले लीजिए बेटा, उनका डिफरेंस पूरी सीरीज में इक्वल मिलता है। कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव ले लीजिए, देखिए आ जाइए, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे बेटा चार और छह ले लिया, तो चार छह में किसका अंतर है, दो का अंतर है, लगातार लेना है। मान लीजिए आप दस बारह ले लीजिए, कितना अंतर है, दो का अंतर है। आप मान लीजिए बेटा आठ और दस ले लीजिए, कितने का अंतर है, दो का अंतर है। ये भी एक तरीका होता है ap चेक करने का, चाहे जो सीरीज हो, अगर ap है तो ये पैटर्न फॉलो होगा। अब जरूरी नहीं कि बेटा यही ap हो, ap कई हो सकती है, जैसे मैंने ये एग्जांपल दिया, उस तरह के दूसरा एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं। जैसे कि बेटा मान लो लिखा हमारे पास में कुछ भी लिख सकते हैं हम, जैसे मान लो लिखा हमारे में बेटा रूट का दो लिखा है, रूट का बेटा हमारे पास मान लो आठ लिखा है, कामा रूट का अट्ठारह लिखा है, मान लीजिए रूट का बत्तीस लिखा हुआ है, डाट डाट ऐसे चलता हुआ चला गया। हमने कहा ये ap है बेटा, मुझे कुछ नहीं पता, हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि T two minus T one equal to बेटा हमारे पास में क्या T three minus T two आ जाए। ये तो ये तरीका है, आप ये चेक कर लीजिए, या तो फिर कोई दो लगातार हमारे पास में क्या लीजिए, नंबर ले लीजिए, उन दो लगातार नंबर में सब जगह क्या होगा, वो डिफरेंस क्या आएगा, इक्वल आएगा। आइए पहले ऐसे चेक करते हैं क्या ये ap है, हाँ ap इस शकल में भी हो सकती है, रूट में भी ap हो सकती है बेटा। देखिए तो टी टू कितना है पास में बेटा, रूट का आठ है, ये टी वन है, ये टी टू, ये टी थ्री, लगातार बढ़ते हुए चले जाएंगे। माइनस का टी वन कितना है पास बेटा, दो है, बहुत बढ़िया। टी थ्री कितना बेटा है पास में, टी थ्री हो जाएगा, रूट का कितना है पास में अट्ठारह, माइनस का टी टू कितना हमारे पास हो जाएगा बेटा, रूट का आठ। अब इसको सॉल्व करके हमें देखना है कि ये इक्वल टू इधर वाला और इक्वल टू उधर वाला दोनों बेटा बराबर आने चाहिए। देखिए रूट जो आठ लिखा है इसको मैं चार गुणे दो लिख लेता हूँ और माइनस का रूट दो लिखा रहने दीजिए। ये कितना लिखा है बेटा अट्ठारह, इसको मैं नौ गुणे दो लिख लेता हूँ और बेटा इसको मैं कितना लिख लेता हूँ, चार गुणे कितना लिख लेता हूँ, दो लिख लेता हूँ। सबको क्लियर है, बहुत बढ़िया। रूट चार का मान दो बाहर निकाल लीजिए, अंदर कितना बचेगा, रूट टू बचेगा, माइनस कितना बचेगा बेटा, रूट दो आ जाएगा हमारे पास, इक्वल टू रूट नौ का मान तीन होता है, अलग अलग करेंगे तो ये तीन बाहर आ जाएगा, अंदर रूट दो बचेगा, माइनस रूट चार का मान दो होता है, बाहर निकाल लीजिए, अंदर कितना बचेगा हमारे पास में, रूट दो बचेगा। किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं। रूट दो, रूट दो यहाँ पे, रूट दो यहाँ पे, नीचे आगे कुछ नहीं तो वन मानते हैं, दो मान से चला जाएगा, एक बचेगा, एक लिखते नहीं यानी रूट दो बचेगा। तीन में से दो निकल गया, एक लिखा नहीं जाता यानी कि ना लिखो, रूट दो बचेगा। चेक करिए बेटा, क्या दोनों तरफ बराबर आया, बराबर आया। खट देनी आप ये कहिए कि ये क्या है बेटा, ap.
ये सीरीज जो है ap की सीरीज है बेटा, हम खट से ये बात कहेंगे। अब जरूरी नहीं है कि बेटा ap हमेशा नंबर में ही लिखा हो, अल्फाबेट में भी हो सकती है। जैसे मान लो कि तीसरी श्रेणी लेने जा रहे हैं आपके सामने, आप समझो बेटा, फील करो, मैं सब्जेक्ट को आपको पढ़ाऊंगा लेकिन आपको फील हो जाएगा, इसके अलावा आपको कोई वीडियो देखने हो सकता नहीं, कहीं भटकने हो सकता नहीं, आप केवल ध्यान सुनो। जैसे मैंने कहा बेटा ए, मैंने कहा टू ए, मैंने कहा थ्री ए, मैंने कहा फोर ए, डाटा बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। हमने कहा, अभी आपको मैं बता रहा हूं, एक्चुअली पता है शायद ये मेरा, शायद ये पांचवा चैप्टर होगा, पांचवें 5.1 जो हमारे पास ना बेटा, उसमें यही करना जो मैं आपको पहले बता दे रहा हूं, उसमें यही करना कि ऐसी सीरीज लिखी होती है, खाली उसमें ये पता करना कोई को, कौन कौन सी चीजें जो लिखी सीरीज लिखे सीक्वेंस लिखे हैं, कौन ap है या नहीं है। तो लिखा तो है आपके सामने, ये वाला फॉर्मूला देख लीजिए, T two minus T one equal to T three minus T two का दोनों तरफ बराबर आ जाए तो हाँ कह देना कि यार हमारे पास ap है, नहीं आ रहा दोनों तरफ बराबर, अगर लेफ्ट राइट बराबर नहीं आ रहा तो वो ap नहीं है। 5.1 खत्म हो जाएगी। लेकिन मैं 5.1 के लिए यहाँ नहीं खड़ा हूं, मैं यहाँ पे खड़ा हूं 5.1, 5.2, 5.3 जितनी भी है सब कुछ खत्म हो जाए पहले बेसिक में, ठीक। अब मैं कह रहा हूं कि क्या ap ऐसे हो सकती है अलजेब्रिक फॉर्म में, यहाँ पे एक्स वाई एस ए बी कुछ आ जाए, हाँ हो सकती है। बस मैंने क्या बताया कि लगातार दो का डिफरेंस क्या होना चाहिए, सब जगह सेम होना चाहिए। या फिर आप ऐसा करके देख लीजिए कि T two minus T one equal to T three minus का टी टू बराबर हो। ये क्या है हमारे पास टी वन, ये क्या है टी टू, ये क्या है टी थ्री। स्टार्टिंग तीन देख लिया, चलो फॉर्मूला क्या है टी टू माइनस का टी वन इक्वल टू बेटा हमारे पास क्या टी थ्री माइनस का टी टू। टी टू कितना है पास बेटा है पास में टू ए माइनस का A equal to T three कितना है पास में थ्री ए माइनस का टी टू कितना हमारे पास बेटा टू ए, दोनों तरफ बराबर आ जाए तो होगा, दो से ए निकल जाएगा ए बचेगा, तीन ए से दो ए निकल जाएगा ए बचेगा। यस, लेफ्ट बराबर राइट आ गया, हम कहेंगे ये भी ap है। और मैं एग्जांपल करा तो एक चौथा एग्जांपल और लेके करा देना है। जैसे हमने कहा A, A plus D comma A plus two D comma A plus three D, क्या मैंने कहा ये ap है? मुझे नहीं पता। हमें ये आता है, हमें क्या आता है, हमें T two minus T one equal to T three minus का टी टू आता है, टी टू माइनस का T one equal to T three minus का टी टू आता है। अगर दोनों तरफ इक्वल हो गया तो हम इसको ap बुला देंगे। तो ये कितना टी टू कितना लिखा है बेटा, ए प्लस का डी भी लिखा है माइनस का ये कितना लिखा A equal to T three कितना है बेटा हमारे पास में ए प्लस का टू डी है माइनस का टी टू कितना है बेटा हमारे पास में ए प्लस का डी है। अब के ब्रेकर लगाएंगे क्योंकि ये माइनस आ गया, माइनस आता है तो ब्रेकर लगाना जरूरी होता है। Minus A plus A cancel हो जाएगा, डी बचेगा इक्वल टू, यहां से बेटा ए प्लस का टू डी माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ए माइनस प्लस का माइनस का डी आ गया। देखिए ए से ए कैंसिल हो गया, यहाँ टू डी यहाँ पे माइनस का डी है, टू से एक डी निकल जाएगा, टू डी से एक डी निकल जाएगा, तो कितना बचेगा हमारे पास में डी बचेगा। देखिए दोनों तरफ बराबर आ गया, कुछ भी बराबर आए आना चाहिए, तो हम ये कह देंगे कि ये भी हमारे पास क्या है ap है। तो आप ये बताइए पहले ap है क्या, ये समझ गए।
अगर आप समझ में आ गया कि ap है क्या तो खर से ही लाइक मार दो। ap रूट में भी हो सकता है, ऐसे नंबर भी हो सकता है बेटा, ऐसे भी हो सकता है, ap भी हो सकता है। समझ में आ गया ap क्या है। अब अगर ap समझ में आ गया है बेटा तो अब मैं इससे रिलेटेड कुछ आपको फॉर्मूले कराने जा रहा हूं। वो फॉर्मूले मैं आपको बताऊंगा कहां से आए हैं, तब हम आगे बढ़ेंगे। तो इससे पहले आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लें बेटा। अब मैं आपको ap से रिलेटेड कुछ आगे बातें बताता हूं, एकदम ध्यान से सुनो क्योंकि यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट बातें चलेंगी। क्या है, ध्यान से सुनने की कोशिश करना हमारी बात को। क्या बेटा, तो ap क्या होता है समझ में आ गया होगा, आ गया। तो मैं एक कोई भी ap यहाँ पे लिख के मैं आपको सारी बातें समझाने की कोशिश करूंगा। मैं सबसे आसान ap लूंगा, जैसे कि दो चार छह आठ दस ऐसे बढ़ते हुए चला जाएगा हमारे पास। अब ध्यान देखना बेटा, मैं कुछ बातें बोलने जा रहा हूं। देखो मान लीजिए दो चार छह आठ दस ऐसे हम चलते चले चलते गए, ये श्रेणी मान लीजिए बेटा एक हजार पे जाके रुक गई, एक हजार पे रुक के रुक गई। अब सुनो बेटा, अब अगर कोई श्रेणी मैंने लिया है, दो से शुरू किया, जाते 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 एक हजार पे मैंने रोक दिया, रोक दिया, ठीक। ध्यान से सुना, मैं इसके बारे में कुछ बोलने जा रहा हूं। देखो जो बेटा श्रेणी है, जो हमारे पास क्या है श्रेणी है, इसका जो सबसे पहला वाला टर्म होता है ना, इसको टर्म बोलते हैं, एक टर्म, दो टर्म, तीन टर्म, चार टर्म, पांच टर्म। पहले वाले टर्म को हम बेटा बोलते हैं ए, इसको बोलेंगे हमेशा हम क्या, फर्स्ट टर्म। क्या बोलेंगे इसको, बोलेंगे बेटा फर्स्ट टर्म। क्या बोलेंगे, फर्स्ट टर्म बोलेंगे। सबको समझ आ गया? अब ध्यान से सुनो, मैं जो बोलने जा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ध्यान से, क्या श्रेणी में, अच्छा एक चीज बताओ, ये ap है या नहीं कैसे चेक करते थे हम लोग? फॉर्मूला लगाते थे टी टू माइनस का टी वन इक्वल टू बेटा टी थ्री माइनस का टी टू लगाते थे। टी टू कितना है पास बेटा चार माइनस का, यानी टी वन कितना है पास बेटा दो, इक्वल टू टी थ्री कितना बेटा हमारे पास छह माइनस का टी टू कितना है पास बेटा चार। तो चार में से दो चला जाएगा दो बचेगा, और छह में से चार चला जाएगा हमारे पास कितना बचेगा दो बचेगा। अब देखो बेटा, इससे पता करते थे ap है। अब सुनो, अब ये जो वैल्यू निकल के आती है ना, एक तीर से दो निशाने, इस वैल्यू को बेटा आज की बात हम बोलेंगे यानी कि स्मॉल डी, यानी कि यहाँ पे जो दोनों तरफ आ रहा है ना, एक तरफ कोई और लिख लो जाइए भाई, दोनों तरफ बराबर, तो ये हम लिख लेंगे। तो डी का मान हम यहाँ लिखेंगे दो। अब डी है क्या बेटा, इस डी को हम बे-, बेटा बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। क्या बोलते हैं इसको, हम बोलते हैं बेटा कॉमन डिफरेंस। इसको, इसका नाम है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस हिंदी वाले बच्चों को हम लोग हिंदी में बोलते हैं इसको सार्वांतर, कॉमन डिफरेंस इसको बोलते हैं। डी ए क्या है, डी है, पता चल गया। सुनो अगली बात ध्यान सुनो, अगर बेटा कोई भी ap चलते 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 किसी नंबर पे खत्म हो जाए, जैसे यहाँ पे क्या है, यानी कि बेटा ये एक हजार पे खत्म होगी, तो इसको हम बेटा बोलते हैं लास्ट टर्म। क्या बोलते हैं, लास्ट टर्म ऑफ ap। ये हमारे लिए लास्ट टर्म कहलाएगा। इसको सिंबल दिया हमने क्या, एल। क्या दिया है, एल दिया है। मजा आ जाएगा बेटा। अब आगे सुनो, अगर कोई भी ap बेटा चलते चलते किसी टर्म पे खत्म हो जाए, जैसे कि एक हजार पे खत्म हुई, तो बेटा इस ap का एक नाम है, इस ap का एक नाम है बेटा, इसका एक नाम है, इसको हम लोग बेटा बोलते हैं फाइनाइट ap। क्या बोलते हैं, फाइनाइट ap। फाइनाइट, फाइनाइट है, यानी यहां से लेके यहां तक क्या हो गई, खत्म हो गई, फाइनाइट है, यानी फाइनाइट ap इसको नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, फाइनाइट ap नाम देते हैं। फाइनाइट निश्चित है।
फाइनाइट यानी कि यहां से दो से लेकर के एक हजार खत्म हो गए तो इसको हम बोलेंगे फाइनाइट ap. तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि बेटा फाइनाइट ap क्या होती है तो आप क्या बताओगे? फर्स्ट टर्म से लेकर के कोई ap स्टार्ट होके जब लास्ट टर्म पे खत्म हो जाती है, खत्म हो यानी लास्ट का नंबर कुछ ना कुछ लिखा हो, तो इसको बोलते हैं हम लोग बेटा फाइनाइट ap. क्या बोलते हैं? Finite AP. फर्स्ट वाले जो फर्स्ट यहां पे लिखा होता है इसको क्या बोलते हैं बेटा? ए, फर्स्ट टर्म। लास्ट वाले को बोलते हैं एल। यहां से T two minus T one करने पे जो आंसर आता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग बेटा? उसको बोलते हैं हम लोग डी। डी यानी कि कॉमन डिफरेंस। इतनी बात समझ में आ गई, इतनी बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब बेटा मैं एक चीज और लिखने जा रहा हूं, उसको ध्यान से समझने की कोशिश करो, ध्यान समझने की कोशिश करो। क्या जैसे बेटा अभी मैंने एग्जांपल के तौर पे जैसे कुछ ऐसे लिखा था, यानी कि रूट दो लिखा था, रूट आठ लिखा था, फिर रूट अट्ठारह लिखा था, ऐसे बढ़ते हुए चले गए थे, रूट बत्तीस लिखा था, डॉट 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 डॉट। अब इस श्रेणी का अगर मैं ऐसे लिखते जाऊं, इसे लिखते जाऊं और लास्ट में कुछ ना लिखूं, मतलब इस श्रेणी कहीं तक भी जा सकती है, इन्फिनिटी तक जा सकती है। तो इस प्रकार की जो श्रेणी होती है जहां पे लास्ट टर्म लिखा ही नहीं होता, डॉट डॉट करके छोड़ देते हैं, इसको बोलते हैं इन्फिनाइट। भाई इन्फिनाइट मतलब क्या होता है? इन्फिनाइट, अनंत, इन्फिनाइट बोलते हैं ना, इन्फिनाइट सोल्यूशन आपने पढ़ा हो चैप्टर नंबर तीन में मैंने आपको पढ़ाया था। तो इन्फिनाइट यानी ये अनंत तक जाएगी, इन्फिनाइट, इन्फिनाइट ap. तो इसको बेटा हम लोग बोलते हैं इन्फिनाइट ap. ध्यान रखोगे फाइनाइट इन्फिनाइट क्या होती है। तो अब क्वेश्चन ध्यान रखना, जो फाइनाइट ap होती है उसमें लास्ट टर्म मौजूद होता है, जो इन्फिनाइट ap होगी इसमें लास्ट टर्म नहीं दिया होता है। और मजे की बात बेटा है, बस इसी दो प्रकार की ap के बारे में हमें चैप्टर पढ़ना है। एक फाइनाइट दी होगी, एक इन्फिनाइट दी होगी। अब ध्यान रखना फाइनाइट में एल का मान हमेशा हमें पता होता है। इतनी बात पता होगी, इतनी बात पता होगी, मजा आ गया। अब एक बात मैं और बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनो। बहुत ही कम टीचर ऑनलाइन भी जो पढ़ाते हैं इस बात को मिस करते हो, बहुत ही कठिन बना देते हैं चैप्टर को। मैं तो आपके लिए बहुत आसान चैप्टर बनाऊंगा, बहुत आसान चैप्टर बनाऊंगा, ध्यान सुनो। अब बेटा इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसको आप मेरे लिए, अपने लिए, सबके लिए, अपने पापा के लिए, बहन के लिए, सबके लिए लिखेंगे, नोट पॉइंट में लिखेंगे। क्या, ध्यान दो बेटा, जो फाइनाइट ap होती है इसमें जो लास्ट टर्म है, जैसे इसके लिए मैं देखूं तो लास्ट टर्म जो होता है, लास्ट, लास्ट टर्म, लास्ट टर्म जिसको हम एल से दिखाते हैं बेटा, इसी एल को हम चाहें तो जब आवश्यकता होगी इसको ए एन लिख सकते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, टीचर इसको मिस करते हैं, लेकिन बच्चों को पहले बताना चाहिए जिससे बच्चे क्या करें, क्वेश्चन लगाते समय गलती ना करें, उनका दिमाग सॉलिड क्रिस्टल क्लियर हो। क्या बेटा कि जो लास्ट का टर्म होगा यानी कि जो अंतिम टर्म होगा यानी कि एल, इसी को हम बेटा ए एन भी बोलते हैं, इसको हम ए एन भी बोलते हैं, इसको हम ए एन भी बोलते हैं। इस बात को ध्यान रखना, लेकिन लास्ट टर्म को चाहो तो आप एल लिख के चलो या तो फिर इसको ए एन भी लिख के चलो। सवाल लगा के देख लेना, ये कॉन्सेप्ट गलत हो जाए तो आप मुझे बताना, कमेंट करके बताना, हो ही नहीं सकता, हंड्रेड परसेंट प्रूफ बेटा ये कॉन्सेप्ट है कि लास्ट टर्म को आप ए एन मान सकते हैं।
मान सकते हैं। तो बेटा अगर आपको आइडिया हो थोड़ा बहुत कहीं भी अपने टीचर से कहीं भी पढ़ा हो तो एन का फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा ए प्लस का एन माइनस का वन इंटू डी, तो ये ए एन का फॉर्मूला है। सोचो अगर ये ए एन का फॉर्मूला है तो ए एन हमारे पास क्या है, ए एन को आपने एल माना है तो ये एल का भी तो फॉर्मूला काम कर सकता है, यानी ए प्लस का एन माइनस का वन इंटू डी। अब ये फॉर्मूला आया कहाँ, मैं ये भी आपको बताऊंगा, लेकिन अभी मैं कह रहा हूं कि आप लास्ट टर्म जब दिया हो तो उसको एल भी मान सकते हो, उसको ए एन भी मान सकते हैं। इतनी बात समझ में ही नहीं आई, इतनी बात समझ में आई तो आप तुरंत लाइक करो वीडियो, मजा आ जाएगा आपको, मजा आ जाएगा। मैंने कहा आपको, मैंने वादा किया कि चालीस मिनट तक आप वीडियो में रुक गए तो इस ap चैप्टर का बेटा मैं एक्सरसाइज लगाऊं चाहे ना लगाऊं, मैं बेटा घर पे बैठा रहूंगा, सोया रहूंगा, तो वहीं एक्सरसाइज चलती रहेगी। हाँ ये वादा है, केवल बेसिक समझ लो चैप्टर का। इतनी समझ में आ गई, इतनी बात समझ में आ गई, किसी को कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब बेटा हम आगे बढ़ेंगे, अब हम कुछ फॉर्मूले देखने जा रहे हैं। ap में कै-, क्यों, फॉर्मूले क्यों आते हैं, फॉर्मूले कहाँ से बने हैं, हम ये करने जा रहे हैं। आगे मैं कुछ फॉर्मूले के बारे में आपको बताने जा रहा हूं, इसको ध्यान से आप समझ लीजिए, लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट आप एक बार ले लीजिए, ले लिया स्क्रीनशॉट। अब की हम वीडियो ऑन नहीं ऑफ नहीं करेंगे, अब हम कंटिन्यू रहेंगे। ले लिया स्क्रीनशॉट, बहुत बढ़िया। अब बेटा मैं क्या बताने जा रहा हूं, अब मैंने आपको ए समझा दिया, डी समझा दिया, लास्ट टर्म बता दिया, फाइनाइट इनफाइनाइट ap बता दिया, ठीक है ना। अब मैं कुछ बातें आपको समझाने जा रहा हूं, ध्यान से समझने की कोशिश, मेरी बात को समझना ध्यान से। क्या बताने जा रहा हूं, क्या बताने जा रहा हूं सर, जल्दी बताओ सर, जल्दी बताओ, मजा आ रहा है। ठीक, मजा तो आएगा ही, मजा तो आएगा ही। देखिए मैं अब क्या बताने जा रहा हूं, देखिए यार एक ap, अच्छा सबसे पहले आपको ये आइडिया कि ap में पढ़ते क्यों हैं, व्हाई ap. बेटा हमको क्लास टेंथ में ap सिखा के क्या सिखाया जा रहा है। पांच मिनट का आप मुझे सम-, समय दे, मैं आपको खटाका बताता हूं, आप भी अपने क्लासमेट को समझाना, बताना कि बेटा हम ap फालतू नहीं, हमारे डेली लाइफ से जुड़ा हुआ टॉपिक है, हम क्यों पढ़ते हैं। देखिए मैं आपको एक एग्जांपल से दो मिनट के एग्जांपल लेकर के आगे पांच मिनट में इसको स-, समझा के खत्म कर दूंगा कि ap पढ़ते क्यों है। फिर मैं कुछ फॉर्मूले कराने जा रहा हूं, कराऊंगा, समझाऊंगा फॉर्मूले आए कहां से। रुके रहो, रुके रहो। देखिए ap का काम क्या है, ap का हम लोग क्यों पढ़ते हैं बेटा, तो मैं आपको एग्जाम्पल देकर समझाता हूं। मान लीजिए बेटा आपके स्कूल में एक, मान लीजिए बेटा इस तरह का कोई एक कमरा है, ऑडिटोरियम टाइप का, जहां पे बहुत बड़ी, आ, बहुत सीटें लगी होती, ऑडिटोरियम टाइप का बना हुआ है, ठीक है ना। इसमें इधर बेटा इधर छ-, ये, ये क्या होता है, हॉरिजॉन्टल होता है ना, ऐसे हॉरिजॉन्टल। मान लेते, ध्यान समझना, एग्जांपल समझो ध्यान से, तुमको समझ आ गया ap में पढ़ते क्यों हैं। मान लिया बेटा यहाँ पे हम सीटें लगा रहे हैं, डॉट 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 डॉट, जो सबसे नीचे हमने सीट लगाई है यहां से लेकर चले गए तो पहली बार में सौ सीटें, कितनी सीटें हैं, सौ सीटें। और बेटा हम ये मान चलते हैं, मैं ये मान चलता हूं, मैं क्या मान चलता हूं, ध्यान समझना तब मजा आएगा बेटा। और मैं ये मान चलता हूं कि कमरा बेटा हमारे पास ऐसे बना हुआ, कैसे बना हुआ, ये ऐसे चला गया और ये ऐसे चला गया।
अब पहली बार में 100 है, उसके बाद एक कम हो गया या फिर दो कम हो गए, यानी कि अट्ठानबे। अब की बार अट्ठानबे सीटें, यानी यहां शुरू हुआ होगा, यहां गया होगा और बढ़ते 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 यहां खत्म हो गया अट्ठानबे। फिर अगली बार में दो कम हुए होंगे, यानी छियानबे हुए होंगे, छियानबे, यानी यहां शुरू हुआ होगा ऐसे ऐसे और यहां से लास्ट में जाके यहां पे खत्म हो गया होगा। ऐसे बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया। तो ऐसी जो लाइनें बन रही हैं, मैंने कहा ऐसी लाइनें मान लेते, इसमें लाइनें भी सौ बन रही हैं, टोटल इस तरह के सौ लाइनें हैं। तो अब मैंने कहा कि बेटा अब बताओ इसमें टोटल नंबर ऑफ सीटें कितनी है। अरे रे रे सर जी आपने दिमाग खराब कर दिया। टोटल नंबर ऑफ सीटें कितनी है, यानी कि टोटल सीटें कितनी है। अब बेटा अगर मैं टोटल सीट आपसे पूछूं ना तो आपका दिमाग खराब हो जाएगा, पेंसिल पेन लेके बैठोगे बहुत दिक्कत होगी। सवाल क्या है आप करके देखना। सवाल यह है कि एक ऑडिटोरियम है, सबसे नीचे बेटा हमने सौ यानी कि सौ सीटें लगा रखी हैं, उसके बाद यानी अट्ठानबे, उसके बाद छियानबे, और इस तरीके से बढ़ते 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 मैं क्या कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, इसको मैं बढ़ाते हुए चले जा रहा हूं। अच्छा एक चीज और है, अगर नीचे सौ लगाएंगे तो ये ऊपर सौ तक नहीं जा पाएगा। एग्जाम्पल बता रहे थे, नीचे मान लीजिए एक हज़ार ले लिया मैंने, नीचे एक हज़ार ले लिया, अब एक हज़ार फिर उसमें दो कम कर दिया, यानी कि नौ हज़ार नौ सौ, नौ सौ, एक हज़ार में दो कम गए, यानी नौ सौ अट्ठानबे। दो कम करते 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 इसको मैं सौ नंबर तक यहाँ लाते चला गया। इतनी बड़ी हमारे पास रूम है कि मैं इसको इस तरीके से सौ सीटें बना, मतलब ऐसे कॉलम बना बना के जैसे हम डाल रहे हैं, यहाँ से सौ तक लगते चले आ रहे हैं। अब हमने कहा इस टोटल रूम में कितनी सीटें होंगी, निकाल पाओगे? नहीं निकाल पाओगे। और ये काम बेटा ap कर देता है चुटकी में। हाँ बेटा चुटकी में ये कर देगा, पांच सेकंड लगे खट से आ जाएगा। ये ap की खासियत है। यानी जहां कहीं ap जैसा पैटर्न बन रहा हो, ap से आप ये बता पाएंगे टोटल कितनी सीटें हैं। बस ये होना चाहिए कि इसमें जो अंतराल है वो ap जैसा हो, तो अंतराल चेक कर लो। अगर हम सौ सीटों के एग्जांपल लेके समझे, मैंने काम में समझाना, देखिए ध्यान से, यहाँ कितने का अंतर है, सौ से अट्ठानबे दो का अंतर है, अट्ठानवे से छियानबे दो का अंतर है। ap बन रही है ना, क्योंकि अंतर सब जगह इक्वल आ रहा है। बेटा जो सीरीज होती कई होती, ap होता है, एक जीपी होता है, एक हरमनीत यानी कि एक श्रेणी होती है, आगे आप लोग पढ़ेंगे। तो ये ap है, तो ये यहाँ ही क्या यहाँ पे काम कर जाएगा। समझ में आ गया क्या यूज है? समझ में आ गया तो आप लाइट ठोको, अगर नहीं आया तो मैंने अपनी बात बोल दी, आप वीडियो के पीछे जाओ और फिर से इसको देखो, आपको समझ में आ जाए कि ap है क्या। अब समझ में आ गया होगा, बहुत सुंदर। अब बेटा मैं ap से रिलेटेड कुछ आपको फॉर्मूले कराने जा रहा हूं, उस फॉर्मूले को आप ध्यान से देख लीजिए, यकीन मानिए मजा आ जाएगा। बहुत ही एकदम इंटरेस्टिंग तरीके से मैं आपको बताने की कोशिश कर, कोशिश करता हूं। अब फटाका देखिए आप लोग बेटा कि ap का यानी कि जो फॉर्मूला बेटा, ap का जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूले कहां से आए, ठीक। उसके, उससे पहले मैं आपको एक चीज और बताता हूं, जैसे कि दो चार छह आठ दस बारह डा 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 डा। सर आप बार बार यही क्यों लिखते हैं? मैं इससे इसलिए लिखता हूं कि आपको सब बातें समझा पाऊं। देखो मेरे आपसे तीन सवाल हैं, उस तीन सवाल के जवाब देने की कोशिश करना। इस तीन सवाल से मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा। देखो ध्यान से, पहला सवाल है, देखो देखो देखो, बेटा मैं कह रहा हूं कि इस ap में पहला पद, पहला टर्म कितना है दो, फिर ये कितना है चार, ये टर्म है, पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा, चौथा टर्म। अगर मैं इसका पांचवा टर्म पूछूं तो एक दो तीन चार पांच, यानी हमारे हिसाब से पांचवा टर्म कितना आएगा, दस आएगा। लेकिन अगर मैं इस श्रेणी को बढ़ाते जाऊं, बढ़ाते जाऊं, बढ़ाते जाऊं, बढ़ाते जाऊं, मैं पूछूं, ये तो इजी श्रेणी है, ये तो इजी श्रेणी है। अगर मैं इस टाइप की श्रेणी लिख दूं जैसे कि रूट दो, रूट का बेटा आठ, ऐसे बहुत मैं लिख सकता हूं, चाहूं तो मैं लिखते जाऊं, मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, या फिर रूट का अट्ठारह लिख लिया, फिर रूट का हमने बत्तीस लिख दिया। अब मैं अभी यहाँ पे जैसे मैं पूछूं आपके चौथा टर्म कौन है, तो चौथा टर्म हमारे हिसाब से आप बत्तीस बोलेंगे, बिल्कुल सही बोलेंगे। लेकिन अगर मैं इसको बढ़ाता जाऊं, बढ़ाता जाऊं, बढ़ाता जाऊं, अब मैं पूछूं कि इक्यावन नंबर पे कौन से पद आएगा, इक्यावन नंबर पे, ये पहला टर्म है, दूसरा टर्म है, तीसरा टर्म है, चौथा टर्म, उसी तरीके से इक्यावन नंबर पे कौन सा टर्म आएगा, ये आप नहीं कर पाएंगे, कर नहीं पाएंगे, बहुत चांसेस की गलती बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो बेटा ये काम करेगा ap. तो मैं इस बात को लिखूं, इस बात को लिखूं, पहला काम क्या करता है ap, पहला ap काम ये क्या करता है बेटा, पहला ap क्या करता है, ap का पहला काम है, हट बेटा हट बेटा, ap का पहला काम क्या है, ap का पहला काम है कि स्टार्टिंग से कोई भी nth टर्म्स बता सकता है, चुटकियों में फॉर्मूला निकाल दिखाएंगे, फॉर्मूला निकाल दिखाएंगे। पहला क्या यूज है समझ गए, यानी कि nth टर्म्स निकालेगा, nth टर्म्स निकालेगा कहां से बेटा, from starting, from starting, from starting. ये देखिए बेटा पहला काम ये आ गया, स्टार्टिंग से आप कोई भी टर्म बताइए ap खर्च निकालेगा। इसके लिए फॉर्मूला भी हम बना के दिखाएंगे, अभी लिखे दे रहे हैं। फॉर्मूला होता है A N equal to A plus N minus one into D. मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, क्वेश्चन भी लगाऊंगा, आप खाली अभी ये फॉर्मूला आया कहाँ ये भी बताऊंगा, खाली अभी आप सुनते रहिए, आराम से, आराम से बैठे सुनते रहिए कि अगर nth term from starting, any term from starting, any term, शुरुआत से कोई भी टर्म निकालना हो खर्च से आप ये फॉर्मूला लगाएंगे, शुरुआत से कोई भी टर्म निकालना हो, एक कहाँ फॉर्मूला हम ये भी कराएंगे, केवल आपको बता दें कि सोच हम क्या डेवलप कर रहे हैं। समझ में आ गया, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। मेरा आपसे दूसरा सवाल है, दूसरा सवाल है, अगर हम इस श्रेणी में दो चार छह आठ दस बारह करते जा करते जा करते जाए, मान लीजिए श्रेणी एक हजार पे जाकर रुक गई, यानी लास्ट में कितना हमारे पास आ गया, एक हजार आ गया। मैंने कहा कि इससे आप लौटो, अब लौट के आओ, यानी लास्ट से लौटना है, और लौटने के बाद यहां एक नंबर लिखा होगा, यहां एक नंबर लिखा होगा, यहां नंबर लिखा होगा, और लौटने के बाद मैंने कहा तीसरे नंबर पे क्या लिखा होगा हमें ये बताओ। तो ये तो इजी श्रेणी में बार बार बोल रहा हूं, आप बता सकते हैं, लेकिन अगर हार्ड, अगर इस तरह की कोई श्रेणी आ गई तो बताना बड़ा मुश्किल है। तो अगर मैं कहूं कि लौट के तीसरा नंबर बताओ, यानी लास्ट पे गए और लौट के तीसरे नंबर पे कौन टर्म आया ये आप बताइए, तो ये आप ऐसे कॉपी पे लेके बैठेंगे तो बड़ी दिक्कत होगी। ये काम भी ap चुटकियों में कर देगा, यानी ये क्या निकालेगा, एनी। देखिए बेटा समझो बेटा, मजा आ जाएगा। एनी, अब तो मैंने वीडियो ऑनलाइन लेना शुरू कर दिया, अभी तक ऑफलाइन पढ़ा रहे थे आप लोगों को दिमाग वजह से मैं ऑनलाइन आ चुका हूँ, ठीक है ना। समझो मैं ऑनलाइन सब चीजें आसान कर दूंगा, आपका math, आपका साइंस, आपकी जो भी चीजें हैं मेरे ले, लेवल के सब कुछ मैं करा दूंगा। ध्यान सुनो, तो any nth term, any nth term from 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 last, ये फिर बेटा राइटिंग का मंत्र आप समझेंगे, फ्रॉम लास्ट, यानी एक काम इसका और है कि लास्ट से कोई भी टर्म निकाल देगा। तो इसका भी फॉर्मूला मैं अभी लिख के दे रहा हूं, लेकिन आपको मैं बताऊंगा ये फॉर्मूला आया कहां, अभी मैं केवल लिख रहा हूं। ये फॉर्मूला होता है बेटा ए एन इक्वल टू, हाँ लिखाएंगे ए एन से ही, केवल लास्ट से है। ये फॉर्मूला होगा एल माइनस का N minus one into D, ये फॉर्मूला होगा जब हम लास्ट से कोई भी पद निकालने की बात करेंगे। जैसे 1000 अंतिम पद हो गया, मैं पूछूंगा कि लास्ट पद से आप लौट के आओ, तीसरे नंबर पे कौन पद आएगा आप मुझे बताओ, तो वहां पे ये फॉर्मूला यूज कर लेंगे। स्टार्टिंग से अगर मैं पूछूंगा कोई पद बताइए तो ये फॉर्मूला यूज कर लेंगे। पहले आप अपने ब्रेन को क्रियल क्रिस्टल बनाओ बेटा चैप्टर के लिए, तब हम चैप्टर में एंट्री मारेंगे सुपरस्टार की तरह, खट से सवाल हो जाएगा। बहुत बढ़िया। तीसरा क्वेश्चन मेरा आपसे है, तीसरा क्वेश्चन मेरा आपसे है, अगर मैं 2 से लेकर के 1000 तक के सारे के सारे टर्म में स्टेप बाय स्टेप लिखूं, इस बोर्ड को यहां से लेकर यहां तक भरूं, यानी कि मैं इसमें डॉट डॉट ना करूं, यहां पे सारे नंबर भरूं, 1000 तक जाऊं, जैसे 12 फिर 14 फिर 16 फिर 18 फिर 20 फिर 22 फिर 24, ऐसे करके मैं 1000 तक पहुंचूं। और उसके बाद मैं आपसे कहूं कि आप ये बताइए कि 2 से लेकर के सौ एक हजार के बीच में टोटल जितने भी टर्म आए हैं उनका सम कितना होगा, यानी कि 2 प्लस का 4 प्लस का 8, ये सबको जोड़ के जाएं और 1000 तक जाएं, हम कहेंगे टोटल सम बताइए। कितना कठिन काम है। मैंने तो अभी 1000 तक किया, 1 लाख हो सकता है, 1 करोड़ हो सकता है, कैसे करोगे? ap नाई होती, ये भी काम आपको ap करेगा। यानी ये क्या करेगा, ये बेटा हमें निकाल देगा सम ऑफ ap. ये हमें सम ऑफ ap, कोई ap लिखी है तो उसको सम कर देगा चुटकियों में, सेकेंडों में। ये विशेषता है ap की, इसलिए हम ap पढ़ते हैं बेटा, फालतू नहीं पढ़ रहे हैं। उसके लिए फॉर्मूला यूज करेंगे बेटा एन बाई टू ब्रैकेट में टू ए प्लस का एन माइनस का वन इंटू डी। ये देखिए बेटा, फालतू थोड़ा मैं आपको सब कुछ पढ़ा रहा हूं। ये तीन फॉर्मूले अगर आपने पढ़ लिए तो इस चैप्टर का हो गया काम खत्म। ये तीन फॉर्मूले से आपका सब कुछ काम होगा बेटा। ये क्या था, स्टार्टिंग से एंड टर्म निकालना, ये क्या था, लास्ट से कोई टर्म निकालना, और ये क्या था, जो भी हमारे पास पद लिखे हैं उनका सम कितना आएगा। तो एस इक्वल टू कितना हो जाएगा, N by two, N by two अंदर अंदर क्या हो जाएगा, टू ए प्लस का एन माइनस का N minus, N minus one, N minus one, बगल में क्या लिखेंगे बेटा हम लोग, डी, ब्रैकेट बंद कर देंगे। ये देखिए ध्यान से। अब बेटा ये समस्याएं हैं, अब इसी तीन के ऊपर हमारे पास में बेटा पूरी एक्सरसाइजें हैं, उसके बाद चैप्टर हो जाएगा खत्म, चैप्टर हो जाएगा खत्म। हाँ हाँ भाई, इतना इतने ही फॉर्मूले हैं, इतने ही फॉर्मूले हैं। एक फॉर्मूला बेटा कहो तो मैं इंस्टा करवा दूं, उसमें क्वेश्चन नहीं, लेकिन कभी-कभी एमसीक्यू में आ जाता है अर्थमेटिक मीन के ऊपर। अर्थमेटिक मीन कि अर्थमेटिक मीन क्या होता है, अर्थमेटिक, अर्थमेटिक बहुत बड़ी स्पेलिंग हो गई, अर्थमेटिक मीन क्या होता है। मैं तो आपको एक, एक चीज कराऊंगा, हिंदी में समांतर माध्य बोलते हैं। ये क्या होता है सुनो, जैसे मान लीजिए कि मैंने कहा A capital A small B, हमने कहा बेटा ये ap में है, कहाँ है, ap में है, हिंदी में लिख के समझा रहा हूं, ap में है। अगर बेटा A capital A B AP में है तो देखिए ध्यान से कहानी क्या है, जो बीच वाला है यानी कि कैपिटल ए, ये हमेशा किनारे वाले जो हैं इनको जोड़ के दो से डिवाइड करो, हमेशा ये बराबर आएगा। यही बेटा हमारे क्या है अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला, कि जो किनारे किनारे वाले हैं उसको जोड़ लो और दो से भाग करो, हमेशा बीच वाला आएगा। इसी को बोलते हैं अर्थमेटिक मीन। ये यही नहीं किसी भी श्रेणी में काम करेगा। जैसे मैंने अभी यहां लिखा था दो चार छह आठ दस, ऐसे बढ़ता चला जा रहा। कोई तीन लगातार ले लीजिए, मान लीजिए तीन लगातार ले लिया, ले लिया तो मैंने क्या कहा, किनारे किनारे जोड़ के दो से भाग करो, बीच वाला आएगा। देखिए किनारे किनारे जोड़ेंगे तो आठ चार कितना हो जाएगा बारह, जोड़ लिया, और जोड़ने के बाद दो से भाग करो तो पक्का बीच वाला आएगा, तो दो छक बारह, देखिए ध्यान से कितना आ गया हमारे पास, छह आ गया। कोई भी ap हो सब में यही काम होगा। तो इसी को एक नाम दे दिया गया, उसको बोलते हैं अर्थमेटिक मीन। फॉर्मूला आपके सामने लिखा है ए प्लस का बी होल बाई टू। मजा आ गया बेटा। मैं इस चार फॉर्मूले के अलावा आपको कुछ नहीं कराऊंगा। ये चार फॉर्मूले अगर आपको आते हैं तो आपको मजा आ जाएगा, तहलका मच जाएगा। समझ में आ गया चारों फॉर्मूले? बस बेटा इसी चारों फॉर्मूले सारे यानी कि क्या लगी हमारे पास एक्सरसाइज लगी है। लेकिन अब आपको मैंने बता रखा है, थोड़ा डीप पढ़ो, मजेदार पढ़ो, एकदम इंटरेस्टिंग पढ़ो। अब मैं अगले पाँच या बीस मिनट, हो सकता है पंद्रह से बीस मिनट समय लग जाए या फिर हो सकता है ज़्यादा भी समय लग जाए। मैं एक बार को आपको इंटरेस्टिंग तो लगे, मैथ से प्यार तो हो, इसके लिए मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि फॉर्मूले बने कहाँ से। पढ़ो यार, आनंद से पढ़ो। मैं एक बार आपको ये बताता हूँ ये तीनों फॉर्मूले आए कहाँ से, फट से ये कर लेते हैं, तीनों फॉर्मूले आए कहाँ से, और फिर ये यहीं पे ये वीडियो बंद हो जाएगी। और फट से जो नई वीडियो मैं आपके लिए बनाऊंगा उसमें सारी के सारी एक्सरसाइज का सोल्यूशन करा दूंगा। मजेदार आपके पेपर ये, ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, मजेदार आप जाइए एग्जाम में फोड़ के आइए। तो अब मैं क्विकली आपको बताने जा रहा हूँ कि बेटा ये फॉर्मूले आए कहाँ से। उससे पहले आप चाहो तो स्क्रीनशॉट एक बार ले लो, ले लो स्क्रीनशॉट, ले लिया, ले लिया, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब बेटा मैं आपको क्या करने जा रहा हूँ, ये फॉर्मूले आए कहाँ से। मजा आ रहा नहीं आ रहा, मजा आ रहा नहीं आ रहा बेटा? मजा तो मैं आपको दिला के रहूंगा, मजा तो मैं आपको दिला के रहूंगा। आओ अब क्या करेंगे बेटा, ये जो फॉर्मूले आए, ये फॉर्मूले आए कहां से, मैं आपको वो समझाने जा रहा हूं। देखो बेटा क्वेश्चन डालो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन बेटा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान दो। अगर कोई आपसे पूछे कि ap का एक जनरल रूप बताओ, जनरल रूप या फिर जनरल फॉर्म, इसको हिंदी में बोलेंगे जनरल फॉर्म, जनरल फॉर्म, व्यापक रूप हिंदी में बोलते हैं इसको। कोई कहे ap का जनरल फॉर्म बताओ, देखो बेटा इसको याद कर लेना, ap का जनरल फॉर्म जो होता है ना वो ऐसे लिखा जाता है, कैसे, A comma A plus D comma A plus two D comma A plus three D.
डॉट डॉट डॉट, देखो ध्यान से, लगातार एक डी, दो डी, तीन डी, लगातार डी बढ़ रही है, यानी ये बढ़ता हुआ ऐसे चला जाएगा, ऐसे बढ़ता हुआ क्या होगा, ये चला जाएगा। ये बेटी ए, बेट, बेटी, हाँ बेटी भी हमारे अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा बेटा। क्या है बेटा, अगर कोई पूछे ap का जनरल फॉर्म बताओ, इसे हिंदी में बोलते हैं व्यापक रूप हिंदी वाले बच्चों के लिए, तो उसका बेटा जनरल फॉर्म ये होगा। जब कभी कहेगा कोई ap निकालो, देखो ap निकालो यानी फाइंड द ap, और ap का nth टर्म्स निकालो, दोनों में अंतर है, दोनों में अंतर है, दोनों में अंतर है। अगर कोई कहेगा ap का nth टर्म्स निकालो, तो इससे पहले वाली स्लाइड पे जो मैंने फॉर्मूले लिखे थे ना, स्टार्टिंग से लास्ट वाले, उसमें से कोई एक फॉर्मूला लगेगा। लेकिन कोई कहे ap ज्ञात कीजिए, ap की सीरीज ज्ञात कीजिए, तो ap की सीरीज हम इस फॉर्मूले से याद करेंगे। मजा आ गया? ठीक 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 ठीक। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये याद कर लोगे, ये याद कर लोगे, याद कर लोगे। अब मैं आपको क्विकली बताने जा रहा हूं कि जो मैंने फॉर्मूले यहाँ लिखाए थे, फॉर्मूले आए कहाँ से हैं, बहुत जल्द आपको समझा देता हूं, फिर मजेदार तरीके से हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अगर अच्छा ये बेटा हमारे पास क्या है, ap का जनरल फॉर्म है, लेकिन है तो ap ही, है तो ap ही, है, है ap ही, ap का जनरल फॉर्म है ये, ठीक। अगर मैं इस ap का फर्स्ट टर्म आपसे पूछता हूं बेटा, अगर मैं इस ap का फर्स्ट टर्म आपसे पूछूं तो आप मुझे क्या जवाब देंगे? हमारे हिसाब से आप बोलेंगे ए है। हाँ बिल्कुल, आपका जवाब यही होना चाहिए। ठीक, अगर मैं इसका आपसे सेकंड टर्म पूछूं कि सेकंड टर्म कितना है, तो आप हमारे हिसाब से आपका जवाब होगा ए प्लस डी, बिल्कुल सही जवाब। अगर मैं इसी तरीके का थर्ड टर्म पूछूं कि थर्ड टर्म क्या है, तो आपका जवाब होना चाहिए बेटा क्या, ए प्लस का टू डी। हाँ बिल्कुल जवाब सही है। देखिए मैं एक थोड़ा सा चेंज करके लिखना चाहता हूं, मैं इसको लिखूं ऐसे लिखूं A plus one minus one into D. देखो क्या मैं कुछ चेंज किया भाई, वन से वन निकालेंगे जीरो बचेगा, जीरो को डी से मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा, कितना बचेगा, ए बचेगा। ऐसा कर सकता हूं, ठीक समझ में आ गया होगा। इसको मैं ए प्लस का, इसको टू माइनस का वन इंटू डी लिखूं, भाई टू से एक निकाल देंगे, वन बचेगा, वन को डी से मल्टीप्लाई डी आ जाएगा, इधर से डी बचा इधर से ए, यानी ए प्लस डी कर सकते हैं आप, देख लेना, समझ में आ गया। इसको मैं ऐसे लिखूं, देखो ए प्लस का थ्री माइनस का वन इंटू डी लिखूं, भाई थ्री से वन निकल जाएगा, कितना बचेगा टू, और डी को टू से मल्टीप्लाई टू डी आ जाएगा, आगे हमारे पास एक लिखा हुआ है, ऐसा मैं कर सकता हूँ, कर सकता हूँ। अब first term, second term, term, fourth term, third हो गया, फोर्थ, फिर फिफ्थ, फिर सेवन, फिर एट, ऐसे चलता जाए, कोई लिमिट है। हम चलते गए चलते गए चलते गए, हमने कहा एंथ टर्म बताओ बेटा, एंथ टर्म, क्योंकि कोई लिमिट तो है नहीं यार, कितना बढ़ सकते हो आप। हमने कहा एंथ टर्म बताओ, लेकिन ये कहाँ से है, देखो स्टार्टिंग से है भाई, पहला लिया फिर दूसरा लिया फिर तीसरा लिया, स्टार्टिंग से लिखा मैंने, स्टार्टिंग से लिखा है। अच्छा, यानी स्टार्टिंग से जो फॉर्मूला आएगा वो स्टार्टिंग से होगा। आ जाओ बनाते हैं फॉर्मूला। देखो देखो अब इसमें, इसमें देखो ध्यान से कराने जा रहे हैं, ए ए ए सब जगह ए सेम है, <coughs> जब सब जगह ए सेम तो, तो एक बार लिखते हैं, ये हो जाएगा ए प्लस, देखो एक दो तीन, एक दो तीन क्या है, नंबर है, नंबर की स्पेलिंग होती है एन, ये बदल रहा तो इसको आप एन लिख लीजिए, माइनस माइनस सेम है एक बार लिख लीजिए, वन वन सेम है एक बार लिख लीजिए, डी डी सेम है तो लिख लीजिए, यही हो गया फॉर्मूला।
आ, ये हो गया फार्मूला। एंथ टर्म का फार्मूला, एन टर्म को दिखाते कैसे, ए एन से, तो A N equal to A plus का एन माइनस का वन, ये देखिए ध्यान से, और बगल में कितना लिखा हमारे पास में डी, ये बेटा हमारे पास में क्या आ गया, बगल में डी ए फार्मूला आ गया, बगल में कितना हमारे पास में आ गया, डी फार्मूला आ गया, बगल में कितना लिखा हमारे पास में डी, क्या आ गया, फार्मूला आ गया। कौन सा फार्मूला है, स्टार्टिंग से एंड टर्म निकालने फार्मूला कहाँ से आया मैंने आपको बता दिया। मजा आ गया, मजा आ गया, फट से इसका स्क्रीनशॉट लो। हम आगे बढ़ते हैं, आपको कराते हैं कि लास्ट से हम एंड टर्म कैसे निकालेंगे, वो भी मैं आपको करा देता हूँ, और खट से सम वाला फॉर्मूला कराता हूँ वो कहाँ से आया, इसको जल्दी लिखो, हम लोग आगे बढ़ते हैं। ले ले स्क्रीनशॉट, ले ले screenshot, very good very good. ना थके हैं कदम ना कभी हिम्मत हारी है, ना थके हैं कदम ना कभी हिम्मत हारी है, जज्बा है शायद कुछ जिंदगी बनने का, इसीलिए सफर आज भी जारी है। वाह भाई वाह, क्या मजेदार डायलॉग मार दिया मैंने। तो ये बेटा मैंने बता दिया स्टार्टिंग से कोई टर्म निकालने के लिए। अच्छा बेटा मैं आपसे <laughs> सवाल पूछता हूँ, बड़ी मजा आ रहा है मुझे, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है, आपको आ रहा नहीं आ रहा ये कमेंट करके बताइए। मुझे तो बड़ा मजा आ रहा, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा, मैं पसीने से लथपथ हूँ, बड़ा मजा आ रहा, तुमको मजा आ रहा नहीं आ रहा ये मुझे कमेंट करके बता देना। देखो अगर मैं आपसे बोलूं कि बेटा मुझे आप एक ap की कंप्लीट, एक ap हमें कंप्लीट लिख के दिखाओ, मतलब सर जी क्या बताना चाहिए इस पर शब्दों में बताओ। अरे यही यार कि एक ap लिखो जो ए से लेकर के है और जैसे ए शुरुआत किया तो लास्ट तक हो जाए, मतलब एक कंप्लीट ap हो जाए। तो यार कोशिश करते हैं, कोशिश करते हैं। देखो मैं इसको ऐसे लिखूं, देखिए ए प्लस डी कामा लगाएंगे, कामा लगाएंगे, अगला क्या हो जाएगा हमारे पास में, कामा लगा के ए प्लस का टू डी हो जाएगा, है ना, ऐसे डॉट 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 ऐसे होता जाएगा। मान लिया लास्ट टर्म कहीं पे एल खत्म हुआ, लास्ट टर्म क्या हुआ, ए खत्म हुआ। ध्यान से समझना, मेरे पैटर्न को समझना। देखिए यार शुरुआत में जब मैं जा रहा हूं तो ए के बाद दूसरा कब मिला, जब मैंने प्लस डी ऐड किया, उसके बाद इससे ये जब मिला तो डी में मैंने एक डी और जोड़ा तो टू डी हुआ। फिर अगर मैं इसके आगे और लिखना चाहूं तो हमारे हिसाब से ए प्लस थ्री डी होगा, यानी जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूं डी एक ऐड कर रहा हूं। इसको एक देखने का नजरिया ये भी हो सकता है कि जैसे जैसे मैं पीछे जा रहा हूं एक डी हटा रहा हूं, भाई तीन डी से एक डी हटाएंगे टू डी बचेगा, टू डी से एक डी हटाएंगे डी बचेगा, और डी से डी हटा देंगे तो ए बचेगा। हम लास्ट में गए, हमने कहा एल है। अब भाई हमें पीछे लौटना तो हमें ये काम करना पड़ेगा ना, यानी पीछे लौटना है तो हमें ये काम, नीचे वाला काम करना पड़ेगा, यानी इस एल से डी हर बार घटाना पड़ेगा, तभी तो लास्ट से वापस आ पाएंगे। मजा आया होगा बेटा मैं जो बोल रहा हूं, यानी एल तो लास्ट हो गया, अब इसके बाद में कितना डी घटाते चले आना, तो इसके जस्ट बाद क्या होगा, एल माइनस डी। सर आप तो मजा लगा देते हो, आप पढ़ाते हो क्या, आप एकदम मजा लगा देते हो। हाँ भाई और क्या, एल माइनस का डी, डी घटा दिया। अब की बार एक डी और घटाएंगे तो एक डी से एक डी और घटाएंगे, यानी कि डी डी कितना हो जाएगा, टू डी, यानी अगला हो जाएगा हमारे पास में क्या, एल माइनस टू डी हो जाएगा। बताओ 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 बताओ, डॉट डॉट डॉट, क्या एक कंप्लीट सीरीज नहीं है? हाँ बेटा ये जो मैंने आपके सामने लिखा ना, एक कंप्लीट ap की सीरीज है।
पकड़ लो बेटा, पकड़ लो बेटा, जाने ना पाए यहाँ से। A, A plus D, A plus two D, ऐसे हम चले गए, लास्ट में एल, इससे पहले एल माइनस डी, इससे पहले क्या है एल माइनस का टू डी। मजा आ गया, मजा आ गया, ठीक। अब बेटा मुझे फॉर्मूला क्या बनाना है, शुरुआत से तो मैंने एन टर्म निकाल दिया, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे बेटा फॉर्मूला बनाना है एंथ टर्म का, एंथ टर्म का फ्रॉम कहां से, फ्रॉम, फ्रॉम लास्ट, यानी लास्ट से कोई भी टर्म निकालना हो तो उसका फॉर्मूला बनाना है। तो ठीक है, चलिए आइए। तो अगर मैं लास्ट का फर्स्ट टर्म लिखूं, देखो ध्यान से, लास्ट का फर्स्ट टर्म, तो लास्ट का फर्स्ट टर्म कितना हमारे पास बेटा, हमारे हिसाब से वो बेटा एल है, एल है, एल है। अगर लास्ट से मैं सेकंड टर्म की बात करूं बेटा, सेकंड टर्म की बात करूं तो हमको लग रहा कितना है बेटा, एल माइनस का डी है। उसी तरीके से तो बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, मैं एन टर्म की बात करूं, एंथ टर्म, एंथ टर्म कहां से है, लास्ट से होगा क्योंकि मैंने एल लिख रखा है। देखिए इसको थोड़ा सा मैं चेंज करता हूं, जैसे पहले चेंज किया तो इसको ऐसे लिखूं, L minus one minus one into D, check करो भाई, वन से वन माइन, वन से वन निकल के जीरो बन जाएगा, डी से मल्टीप्लाई करने में वो भी जीरो हो जाएगा, एल ही तो आएगा। हाँ आएगा सर, आएगा, बिल्कुल आएगा। इसको मैं एल माइनस का टू माइनस का वन इंटू डी लिखूं, टू से वन निकल गया, टू से वन निकल गया, वन बचा, डी को वन से मल्टीप्लाई डी आएगा, एल माइनस डी बचेगा, एल माइनस डी लिखा, हाँ मजेदार सा जी, बहुत बढ़िया। अब इसी तरीके से अगर मैं इससे एन टर्म की बात करूं तो एल एल सेम है, देखिए ध्यान से एल लिख लेंगे, माइनस माइनस सेम है माइनस लगा लेंगे, वन टू बदल रहा नंबर है तो एन लिख लेंगे, माइनस माइनस सेम है जो सेम को एक बार लिखा करो, एल वन वन सेम है वन लिख लो, डी डी सेम बेटा डी लिख लिया। ये देखिए एन टर्म का फॉर्मूला आ गया, लेकिन अंत से है, लास्ट से है ये, तो इसको मैं एंथ टर्म को मैं ऐसे भी लिखता हूँ ए एन बराबर, तो ये हो जाएगा बेटा एल माइनस का एन माइनस का हमारे पास में वन, एन माइनस का कितना गया हमारे पास में वन, और बगम कितना लिखा बेटा डी, बगम निकाल लिया डी। इस फॉर्मूला को मैं चाहूंगा आप चुप्पे से बिना किसी को बताए हुए डिब्बा में बंद कर लें। ये आ गया लास्ट से कोई भी टर्म निकालना है तो उसका फॉर्मूला है। अब मैं केवल खट से आपको सम निकालने का फॉर्मूला करा देता हूं और यहीं पे हमारे पास ये बेटा इंट्रोडक्टिविटी हो जाएगी आपकी खत्म, फिर हम सीधा एक्सरसाइज में एंट्री मार देंगे। मजा आ गया, मजा आ गया। इसको भी आप स्क्रीन शॉट लीजिए, ये कितना लिखा है एन माइनस को वन, ब्रेकर बंद करते बगल कितना लिखा हमारे पास में, ब्रेकर बंद करके बगल कितना लिखा बेटा हमारे पास डी लिखा है, ठीक है ना, कितना लिखा है बेटा डी लिखा है। बस अब हम आपको सम वाला फॉर्मूला बता दें, उसके बाद आ जाएगा आगे मजा। ले लो स्क्रीन शॉट बेटा, ले लिया। आओ हम करेंगे क्या बेटा, आप सब खट से, खट से क्या करेंगे, सम वाला फॉर्मूला निकालेंगे। नंबरिंग चल रही है यहाँ पे, नंबरिंग चल रही है बेटा, नंबरिंग चल रही थी यानी वीडियो ही ऑन। आओ तो अब क्या करेंगे, सम वाला फॉर्मूला करेंगे। सर वो करा दो मुझे, करा दो, करा दो, करा दो, करा दो। देखिए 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 देखिए, आप परेशान ना हो बेटा, मैं आपके लिए परेशान हो रहा हूं ना यहाँ पे, आप मत परेशान हो, मैं तुम्हारे लिए परेशान हो रहा हूं। देखो ध्यान से क्या, देखो बेटा ध्यान से क्या, देखो बेटा ध्यान से क्या, देखो बेटा ध्यान से क्या।
अब बेटा मैं इस चीज को आपको बहुत ही अच्छे बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश करता हूं, ध्यान देखो क्या, देखो क्या एक बेटा, बेटा मैंने एक बंदे को काम दिया, मैंने कहा एक से लेकर के सौ के बीच में जितने भी नंबर आते हैं नेचुरल नंबर उसको जोड़ो, उसको जोड़ो कैसे, जैसे एक प्लस का दो प्लस का तीन प्लस का चार प्लस का पाँच dot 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 plus का सौ, <laughs> यानी एक से लेकर के सौ तक के बीच में जितने नंबर आते हैं उसको जोड़ो। बहुत ही हार्ड वर्किंग काम है। एक दो तीन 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 छः छः चार दस दस पाँच पंद्रह, फिर अगला वाला आएगा छः पंद्रह छः इक्कीस, फिर इक्कीस में सात, इक्कीस सात अट्ठाईस, इसी तरीके सौ तक जाना है। वही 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 बड़ा कठिन काम है। एक बंदा आया तुम्हारी तरीके से बिल्कुल स्मार्ट बंदा बेटा, वो स्मार्ट बंदा आया, उसने एक जुगाड़ लगाया। उसने जुगाड़ क्या किया, वो जुगाड़ सुनो, वो जुगाड़ सुनो क्या किया। उसने कहा तुमने मुझे काम दिया, मैं स्मार्ट तरीके से लगाऊंगा। उसने क्या कहा, ठीक हम करूंगा आपका काम। उसने इस बराबर सबको जोड़ा, यानी वन प्लस दो प्लस का तीन प्लस का चार प्लस का पाँच प्लस का छः डॉट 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 कितना हो गया हंड्रेड तक। लेकिन उसने अपने तरीके जोड़ा। उसने कहा कि एक बार मैंने इसको लिख लिया, अब एक बार मैं इसको पलट के लिखता हूँ, इसी शरीर को मैं रिवर्स करके लिखता हूँ, ऑन रिवर्सिंग। ऐसा किसने क्यों किया, उसके दिमाग में कुछ सवाल आए होंगे, उसी सवाल का जवाब वो हेर रहा है। रिवर्सिंग, इसको रिवर्स कर दिया। रिवर्स करने पर यानी क्या होगा, इस बराबर कितना हो जाएगा, यानी जो लास्ट में पहले आ जाएगा, यानी कि सौ पहले आ गया। ऑब्वियस सी बात, अगर सौ पहले आ गया तो अब इसके बाद क्या होगा, निन्यानबे आएगा, यानी अब की बार क्या आएगा, निन्यानवे, एक एक, देखो इधर एक बढ़ रहा तो उधर एक घटेगा, निन्यानबे, फिर कितना आ जाएगा अट्ठानबे, डॉट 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 कितना हो गया मेरे पास में पाँच चार तीन दो एक। इतनी बात समझ गई। अब उस बंदे ने कहा अब हम इसको जोड़ेंगे, आसान तरीका बनाया उसने। अब कहा अब हम जोड़ेंगे तो जोड़ लो, अब इन दोनों को जोड़ो, प्लस कर लो, इसको इसको जोड़ो, तो भाई इक्वल टू इधर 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 जुड़ेगा, उधर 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 जुड़ेगा, एस और एस, ये एस बेटा, एस मतलब सम है ना, इसलिए मैंने इसको एस लिखा है, तो एस इधर एस इधर, तो हो जाएगा दो एस इक्वल टू, देखिए एक और सौ कितना हमारे पास हो जाएगा एक सौ एक, एक सौ एक, वाह भाई वाह मजा आ गया। दो और निन्यानबे, निन्यानबे एक दस, निन्यानबे और एक सौ यानी कि एक सौ एक फिर से आ गए, वही वही वही, फिर से तीन में अट्ठानबे जोड़ेंगे हमारे हिसाब से फिर से ये बेटा एक सौ एक ही आएगा। फिर च-, अगला अगर होता सत्तानबे यहाँ लिखा होता, सत्तानबे को चार में जोड़ेंगे फिर से कितना आएगा, एक सौ एक आएगा। अच्छा ये कितनी बार आएगा, क्योंकि भाई एक से लेके सौ तक जाना है और ये सौ से लेके एक तक जाना है, तो हमारी, हमारे हिसाब से ये जो एक सौ एक लिख रहे हैं लमसम लमसम हमारे पास ये सौ बार जाना पड़ेगा, यानी कि सौ टाइम्स, सौ टाइम्स, टाइम्स माने होता है बार, यानी एक सौ एक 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 हमको कितनी बार लिखना पड़ेगा, सौ टाइम्स लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। अच्छा तो दो एस बराबर, देखिए अब बेटा अगर ए, अब ये मैथ एक रूल होता है, अगर एक ही चीज बार बार चल रही है बार बार, तो आप उसको एक बार लिख करके ये देख लो कितनी बार चले, उससे मल्टीप्लाई कर दो, आंसर सेम आता है। जैसे सौ, एक सौ एक, एक सौ एक, एक, एक सौ बार चल रहा है, तो आप एक सौ एक लिख करके जितनी बार चल रहा है सौ से मल्टीप्लाई कर दो, खट दे दी।
इसका सम सेम ही आएगा बेटा। ऐसे इस, इस मतलब ये जो चीज लिखी है ना, इसको आप ऐसा कर सकते हैं, मतलब कहने मतलब ये है, अगर 101 101 101 101 बार बार चल रहा है ना 100 बार, तो इसको एक बार लेके आप 100 से मल्टीप्लाई कर लीजिए। अच्छा, अब दो इधर इधर भेज लीजिए तो एस बराबर हमारे पास आ जाएगा 101 गुणे में बेटा हमारे पास आ जाएगा 100 और नीचे दो भेज दिया। इसको सॉल्व कर लेना बेटा, इसका आंसर आएगा पचास पचास, यानी पांच हजार पचास, हाँ, पांच हजार, पांच हजार पचास आएगा, यानी एस बराबर हो जाएगा 5050। अरे वाह गुरुजी वाह, समथिंग न्यू। यानी कि अगर हमें एस लेकर 100 तक जोड़ना है तो ये फालतू काम नहीं पड़ेगा, खट दे आंसर। कैसे करना है, एक से लेकर के 100 तक को ऐसे लिख लेना है। उस अब 1000 लिखना हो तो 1000 को वैसे कर सकते हो यार, आप एस लेके 1000 करो, इसको पलट लो और खर्च इसको जोड़ोगे तो एक यहाँ पे क्या हो जाएगा <coughs> 101, मतलब 1000 तक जाएंगे तो 1001 हो जाएगा, 1001, 1002, 1001, 1001, 1001, 1001, कितनी बार होगा, 1000 बार होगा। दोनों मल्टीप्लाई करके दो उधर भेज देंगे, जितना आंसर वो आंसर आ जाएगा। Something new sir, something new. ये देखिए किसी बंदे ने तरीका निकाला एक से लेकर के 100 के बीच में टोटल नंबर जोड़ने का, ये तरीका निकाला। अब बेटा मैं भी क्या करूंगा, इसी तरीके को फॉलो करूंगा। मैं कॉपी कट मैन, मैं क्या करूंगा, इसी तरीके को फॉलो करूंगा और इससे मैं ap का एक फॉर्मूला निकाल लूंगा। ऐसी तरीके से मैं फॉलो करके देखना भाई, मैं सम निकालने का, ये सम निकाला ना मैंने, बट इसी जो बंदे ने यूज किया था उसने एक नंबर पे काम किया, मैं वेरिएबल पे काम करूंगा और उस वेरिएबल से यूज करके मैं ap का फॉर्मूला निकाल लूंगा। ap क्या करूंगा, फॉर्मूला निकाल लूंगा। आ, तो मैं क्या करने जा रहा हूं बेटा, अब इसी प्रोसेस को यूज करके मैं ap का फॉर्मूला निकालने जा रहा हूं। चलिए, तो मैं खट से इसको मिटाता भी नहीं हूं, साइड में करता हूं, जिससे आप रिवाइज करते रहें मैंने किया क्या है। ये चला गया कोने में, इधर आ गया और खट देरी पे काम करने जा रहा हूं बेटा। क्या करने जा रहा हूं, मैं एक ap लिखने जा रहा हूं, एक मैं ap लिखने जा रहा हूं खट देनी। अ-, अभी मैंने ap आपको लिखा था, कंप्लीट ap लिखने जा रहे हैं, कंप्लीट ap लिखने जा रहे हैं, कंप्लीट ap। तो कंप्लीट ap भी आपके सामने मैंने लिखा था, उस कंप्लीट ap को जोड़ना है। तो कैसे लिखा था मैंने, ए फिर प्लस किया था, ए प्लस डी को जोड़ेंगे, फिर जोड़ेंगे बेटा ए प्लस को टू डी को, डाट डाटा बढ़ता जाएगा। लास्ट में एल आया था, उससे पहले बेटा आया था हमारे पास में एल माइनस का डी आया था, उसके बाद में आया था एल माइनस का टू डी आया था। अब इनको क्या करना है बेटा, जोड़ना है, प्लस यहाँ पे प्लस, ये कंप्लीट ap हो गई। इसको जोड़ मान लिया, हमारे पास कितना आ गया, एस आ गया। देखो उसने क्या किया था, जो काम दिया गया था सबको जोड़ा था, जोड़ा था, हमने भी जोड़ दिया। उसके बाद उसने क्या किया था, चीजों को रिवर्स किया था, यानी उल्टा किया था। तो मैं भी क्या करूंगा, रिवर्स कर लूंगा। मैं भी क्या करूंगा, इसको रिवर्स कर लूंगा, यानी उल्टा कर लूंगा। तो एस बराबर कितना आ जाएगा, पहले ये आ जाएगा यानी एल, फिर कितना आ जाएगा एल माइनस का डी आ जाएगा, फिर कितना आ जाएगा एल माइनस का टू डी आ जाएगा, डॉट डॉट डॉट, फिर कितना हो जाएगा ए प्लस का टू डी का मतलब प्लस लगाएंगे, ए प्लस का डी यानी ये वाला, उसके बाद में क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। ये कंप्लीट श्रेणी हो गई। अब मैं क्या करूंगा, इसको इक्वेशन वन मानूंगा, इसको इक्वेशन टू मानूंगा, यही मैंने किया था। अब दोनों को जोड़ दूंगा, तो जोड़ने के नियम है इधर वाला इधर जोड़ेगा तो एस एस हो जाएगा टू एस इक्वल टू। ध्यान से देखो, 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 क्या ध्यान देखो बेटा, इस रिवर्स को मैंने यहाँ लगा दिया और, और, और टेक्नोलॉजी का यूज कर लेते हैं, तो इसको मैंने थोड़ा सा सरका के इधर लिख लिया। अब देखिए, अब देखिए, अब देखिए, अब थोड़ा सा मैंने इसको छोटा किया, पतला किया, देखिए एस एस हो गया two S, A plus L, तो मैंने इसको ए प्लस एल दिख रहा होगा वीडियो में I think, A plus L. यहाँ देखिए ध्यान से, अब बेटा ए प्लस एल जोड़ लिया, आप इसको जोड़ना है, सेकेंड जोड़ना है, A plus D L minus D, देखिए ये प्लस में ही ये माइनस में कैंसिल, ए प्लस डी फिर से आएगा, इसको ब्रेकअप बंद कर लूँ, प्लस ए प्लस कितना आ गया हमारे पास में, यानी कि ए प्लस कितना आ गया, एल आ गया। अब इन दोनों को जोड़ना है तो टू डी और टू डी कैंसिल हो गया, कितना आ गया हमारे पास में, प्लस का ए प्लस का एल आ गया। सेम समथिंग न्यू सर, यहाँ भी सेम आया था, यहाँ भी सेम, और क्या सेम तो आएगा ही आएगा। ओहो हो हो, अगर हम इसको जोड़ेंगे बेटा टू डी यहाँ पे टू डी यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, यानी डाटा डाटा कितना आ जाएगा, ए प्लस का एल आ जाएगा। अब बेटा डी से डी कैंसिल हो गया बेटा हमारे पास में ये कितना आ जाएगा, ए प्लस का एल आ जाएगा। समथिंग न्यू सर, और क्या, लास्ट में ए प्लस एल। अरे वाह वाह भाई वाह, वाह गुरुजी वाह, सब कुछ आपने ए प्लस एल बना दिया, ए प्लस ए बना दिया, यानी कि टू एस इक्वल टू, अब बेटा A plus A plus L, A plus L, A plus L कितनी बार है, डिपेंड ही नहीं, पता ही नहीं कितनी बार है, हम मान लेते हैं एन बार है। तो ए प्लस एल अगर एन बार है तो मैंने आपकी गला फाड़ के बताया था, जब कोई चीज एन बार होती, सौ बार होती, उससे मल्टीप्लाई करते हैं, वो सौ बार था, सौ से मल्टीप्लाई, ये पता नहीं कितनी बार, तो मान लेते हैं एन बार है, यानी मल्टीप्लाई बाई एन। तो यहां से एस कितना आ जाएगा बेटा, एन आगे लिख लो, गुणे में है तो एन इस टू को नीचे भेज दो, अपान टू ब्रेकम लिखा था बेटा A plus L, this is your formula, this is your formula, formula आप आगे का है, अब मार्कर बड़ा वाला, this is your formula, something new, something new. अब बेटा एल का फॉर्मूला भी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो ए एन वाला फॉर्मूला होता है शुरुआत से, उसी को एल भी बोलते हैं। ये फॉर्मूला कितना था बेटा, ए प्लस का एन माइनस का वन इंटू डी, अंतिम पद को ही ए एन पद कहा जाता है, एन टर्म कहा जाता है अगर शुरुआत से स्टार्टिंग से। तो अगर मैं एल का मान यहाँ रखूँ तो नया फॉर्मूला बन जाएगा, यानी ये मैं यहाँ दिखा देता हूँ, यानी कि एस इक्वल टू बेटा ये कितना हो जाएगा एन बाई टू, बहुत बढ़िया, ये हो जाएगा बेटा ए प्लस एल कितना हमारे पास है, एल, एल ये हमारे पास कितना है बेटा, ए प्लस एन माइनस का वन इंटू बेटा हमारे पास डी, यानी कि इस वाले फॉर्मूले में जहां एल है वहां पे ये रख दिया, वहां देख लो, देख लो क्या क्या मैंने ठीक समझ आ गया होगा। तो S equal to N by two, A हो जाएगा टू ए, वाह वाह, प्लस एन माइनस वन बेटा, एन माइनस का वन बेटा, बाकी तो हमारे पास आ गया डी।
अल्लू अल्लू गुल्लू, अल्लू अल्लू गुल्लू, ये बेटा S equal to N by two, N by two, two A plus N minus का वन, एन माइनस का वन, बगल कितना हमारे पास हो गया ब्रेकर बंद, बगल कितना हमारे पास डी आ गया बेटा, फिर से ब्रेकर मैंने बंद कर दिया, ब्रेकर मैंने क्या किया बंद कर दिया, ये आ गया बेटा एस निकालने का फॉर्मूला, सब निकालने का फॉर्मूला, सब कुछ वन शॉट वीडियो मैंने करा दिया। कुछ बेसिक और बातें मैं उसको भी बताता हूं, मतलब कि आपको फिर one five point one, five point two, five point three में किसी से कोई सलाह लेने की आवश्यकता नहीं है, आप बेसिक समझ लीजिए। तो सब निकालने का फॉर्मूला समझ में आ गया, मजा आ गया, इसका भी स्क्रीन शॉट लीजिए। मैं कुछ बातें आपको इस चैप्टर से रिलेटेड और बताता हूं, फिर हम आगे बढ़ेंगे, कुछ बातें मैं आपको और बताता हूं। लिखो जरा से लिखो, ले लिया स्क्रीन शॉट। चलिए मैं आगे बढ़ता हूं, चलिए मैं आगे बढ़ता हूं, चलिए मैं आगे बढ़ता हूं। अब एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, शायद 40 मिनट, एक बच्चे ने बताया कि 40 मिनट की वीडियो बन चुकी है, तो क्या हुआ, आपके लिए मैं पूरी रात जाग सकता हूं यार, आपके लिए मैं पूरी रात जाग सकता हूं भाई। अब मैं एक बात दो बात और बताता हूं इस चैप्टर से रिलेटेड, फिर हम बेटा आगे बढ़ेंगे, फिर बेटा हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे, ठीक। फिर बेटा मैं आगे बढ़ूंगा। सुन बेटा, अगर आपसे कोई कहे कि इस ap का जनरल फॉर्म बताओ, जनरल फॉर्म, तो आप जनरल फॉर्म बता लेंगे ए, फिर होता है ए प्लस डी, फिर होगा ए प्लस का टू डी। इसको कहीं लिख लो बेटा, सारे क्वेश्चन लगाने का रामबाण है ये, सारे क्वेश्चन लगाने के बाद A, A plus D plus two D, A plus का थ्री डी, ऐसे बढ़ते हुए चले जाएंगे, जनरल फॉर्म है। इसी को हम शॉर्ट में ये भी कह सकते हैं कि ये बेटा कोई कहे ap फाइंड करो, ap फाइंड करो, फाइंड करो, हिंदी इंग्लिश सब समझते तो चलो बेटा ap फाइंड करो, ये फाइंड ap, तब भी, भी हम यही निकालेंगे, तभी हम ये निकालेंगे, ठीक है ना। अगर कोई ऐसे सवाल में कहता कि आप यानी कि इक्कीसवां टर्म निकालो, तब भी हम शुरुआती से इक्कीसवां पद, तो शुरुआत वाला जो फॉर्मूला बनाया था मैंने A plus N minus one into D वाला, तो यूज करेंगे, ठीक है, ये बात समझ आ गई। अब बेटा यहाँ पे ये क्वेश्चन बड़े इंटरेस्टिंग आते हैं, ये वाले, जहां सुना यहाँ स्टार बना के मैं लिख रहा हूं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आ गया है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या बेटा ap के इंग्लिश में लिख दूं यार, इंग्लिश में लिख दूं, any three term of AP. अगर कोई ऐसे बोलता है कि any three, any three term of AP, any ना लिख के मैं थ्री टर्म ऑफ ap बताता हूं, ऐसे लिखता हूं इसको मार के, थ्री टर्म ऑफ ap. देखो फर्क है बेटा, ये ap की सीरीज है, इससे आप ap फाइंड करेंगे, लेकिन यहां पे केवल ap के ज-, केवल तीन टर्म अगर लेने हैं भाई, यहां पे तीन टर्म लेने हैं तो आपको पता थोड़ा कि आप ये लेंगे कि तीन टर्म ये लेंगे, नहीं पता ना। ap के केवल तीन टर्म लेने हैं तो ये आपको याद करने पड़ेंगे सर। कोई अब तीन टर्म लेने तो आप क्वेश्चन में अगर आ जाता है कि कोई हमारे पास एक रेक्टेंगल है बेटा हमारे पास, इस, इस ये क्वेश्चन आते हैं बेटा, मैंने लगवाए अपने ऑफलाइन कोचिंग में, तो इसका एक्सपीरियंस ही मैं आपको बता रहा हूं। कहेगा कि ट्रायंगल है एबीसी, ये हमारे पास इसके जो इंटरनल एंगल है वो ap में है, वो ap में है, मतलब कि ap में है और तीन ही है, ap में है और तीन ही है, तो आप स्टार्टिंग से एक दो तीन यहां से नहीं ले सकते। तो उसके लिए आपको तीन याद करने पड़ेंगे। अगर ap के तीन टर्म की कभी बात करेगा, स्पेशल तीन टर्म की बात करेगा, तो वहां याद करना पड़ेगा। तो वो बेटा हमारे पास होते हैं, मैं हाईलाइट करके, हाईलाइट करके बड़ा खुश हूं मैं, बड़ा खुश हूं मैं, हाईलाइट करके लिखता हूं। इसको ऐसे लिखेंगे हम लोग, ऐसे याद करेंगे, ए, ए माइनस का डी बेटा और बेटा ए प्लस का डी। याद रखोगे मेरी बात को कि नहीं? ये बेटा ap के तीन टर्म हैं, ap के तीन टर्म मानना होगा। जब सवाल आएगा कि एक ट्रायंगल है उसके इंटरनल एंगल ap में है, है ना, तो उनकी, अ, प्रत्येक एंगल याद करो। तो बेटा तीन मानेंगे कौन? तो तीन मानेंगे A minus D, A, A plus D. तीन के बाद में खत्म ये मान लेंगे, तीन टर्म केवल तीन टर्म की बात करेगा। उसी तरीके से अगर कभी बोलता है फाइव टर्म की निकालो, five term, five term of AP निकालो, फाइव टर्म ऑफ ap, तो जैसे ही पांच टर्म की बात करेगा, फाइव टर्म की बात करेगा, तो देखो ध्यान से, ए उसके पहले क्या है, ए माइनस का डी, उसके बाद क्या है, ए प्लस का डी। आप इसको आगे पीछे भी कर सकते हो, ऐसे कोई कंपल्सन नहीं है। अगला इसमें ए प्लस टू डी जोड़ लो और आगे ए माइनस टू, मतलब याद करने का तरीका बता रहे हैं, ए प्लस डी पीछे तो आगे कितना हो जाएगा हमारे पास, माइनस चल रहा तो ए माइनस का टू डी। ये देखिए पांच टर्म। अगर साफ साफ सवाल करा ap के पांच टर्म, तो इसके अलावा आप कुछ नहीं ले सकते। तीन टर्म तो आप ये लेंगे, और ap निकालने की बात करेगा कि सीरीज निकालो तो आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे। उफ, who, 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 who. एक क्वेश्चन बेटा और आता है कि फोर टर्म निकालिए, फोर टर्म, तो फोर टर्म के लिए बेटा हमारे पास ये भी याद कर लीजिए, ये होता है ए माइनस का डी, ए माइनस का थ्री डी, उसके बाद बेटा ए प्लस का हमारे पास डी, उसके बाद होता है बेटा ए, ये माइनस, ये माइनस, ये, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस वाले होंगे प्लस, ये प्लस का बेटा ए प्लस का थ्री डी। बेटा मैं चाहूंगा इसको आप जरूर लिखें, मैं चाहूंगा इसको आप जरूर लिखें। ap के जब कभी चार टर्म की बात आएगी तो आप ये यूज करेंगे, ap के पांच टर्म की बात आएगी तो यूज करेंगे, ap के तीन टर्म की बात आएगी यूज करेंगे, और ap का जनरल फॉर्म या फिर कोई कहे ap की सीरीज निकालो तो आप ये यूज करेंगे। कोई कहेगा एंथ टर्म निकालो तो देखना कि शुरुआत से है कि अंत से है, शुरुआत से है तो A plus N minus one into D, और अंत से है तो L minus N minus one into D. मैं बोल रहा हूं समझ पा रहे हो, स्पीड मेरी ज्यादा है, आप समझो भाई, कैच करो। ये मैंने बता दिया। अब छोटी सी, एकदम छोटी सी एक चीज और बढ़ती है, उसको मैं करा देता हूं, उसको मैं करा देता हूं, छोटी सी चीज बची है वो करा देता हूं। मैं आपसे गारंटी देता हूं, मेरा हाथ तो नहीं आ पाएगा आपके हाथ से मिलने, लेकिन मैं हाथ मिला रहा हूं। अगर मैं वो छोटी सी चीज भी मैंने आपको बता दिया तो उसके बाद मैंने सब कुछ चैप्टर करा दिया, उसके बाद चैप्टर में कुछ भी रत्ती भी चीज नहीं बचेगी। वो छोटी चीज बची मेरे जहन में, मेरे दिमाग में है, मैं सोचता हूँ उसको भी बता दूं, तो बेसिक अगर वीडियो तो बेसिक हो ही जाए, तब हम सोल्यूशन को आगे बढ़ेंगे। तो मैं छोटी सी चीज उसको भी बताता हूँ वो क्या चीज है। ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ले लिया, रख लीजिए स्क्रीनशॉट खींच के, स्क्रीनशॉट खींच के रख लीजिए अपने पास बेटा, बहुत मेहनत कर रहा हूं मैं आपके लिए। समझो मैं क्या बताने जा रहा हूं, समझो, गौर करो, गौर करो बेटा मैं क्या बताने जा रहा हूं, गौर करो मेरी बात को, देखिए क्या बताने जा रहा हूं, सुनो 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 क्या बताने जा रहा हूं।
बेटा इस बात को आप ध्यान से समझना जो मैं बोलने जा रहा हूं। देखो भाई, जैसे लिखा है दो चार छः आठ दस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज को समझो, ये एक ap है। सर आप बार बार यही क्यों लेते हैं, मैं समझा पाऊं आपको सारी बातें, मैं अपनी सारी बातें आपको डिलीवर कर पाऊं। देखो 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 बेटा, अगर मैं कभी बेटा बोलता हूं, जिसे मैंने हमने कहा कि फोर्थ टर्म, फोर्थ टर्म, तो इस फोर्थ टर्म को लिखते कैसे हैं? देखो जैसे लिखा है बेटा ए वन, क्या लिखा है ए वन, तो एक के नीचे जो वन लिखा है ना, ये टर्म के बारे में जानकारी देता है, यानी ये फर्स्ट टर्म की बात कर रहा है। जैसे लिखा है बेटा ए टू, तो ये सेकंड टर्म की बात कर रहा है, सेकंड टर्म। उस तरीके से लिखा है बेटा अगर ए थ्री, तो ये थर्ड टर्म की बात कर रहा है, थर्ड टर्म की बात कर रहा है। अच्छा अब सुनो बेटा, अगर जब कभी ए वन की बात आए यानी फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म तो पता होता कितना है हमारे पास दो, इसको हम ए ही मान के चल रहे हैं क्योंकि ये दो ही है। सेकंड टर्म की बात करेगा तो इसको हमेशा बेटा ए प्लस डी आप लिखना, ए प्लस डी लिखना, कितना लिखना A plus D. Third term की बात करें कितना लिखोगे ए प्लस का यानी कि टू डी। सर जी ये तो कुछ नई बात नहीं हुई, आप सीरीज पिछली वाली जो लिखे तो वही बता रहे हैं। हाँ मैं बता रहा था। अब आप ये समझ गए क्या है A one A two A three, यानी कि ये टर्म्स हैं कि पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म। जैसे यहाँ पे ए वन है, ए टू या ए थ्री, जैसे टी वन टी टू माना तो इस तरह ये भी मान सकते हो। अच्छा अब आगे सुनो मैं क्या बताने जा रहा हूं। S one S two S three ये क्या है, S one S two S three ये क्या है, ये है बेटा फर्स्ट टर्म का सम, फर्स्ट टर्म का सम। क्या फर्स्ट टर्म का सम, पहला टर्म तो दो ही है, हाँ जब दो ही है तो इसका आंसर दो ही आ जाएगा। यानी फर्स्ट टर्म का जो सम है यानी एस वन, वही देखिए ध्यान से, इसका ए वन कितना है पास में दो ही है, वही इसका फर्स्ट टर्म भी है। यानी फर्स्ट टर्म का सम और फर्स्ट टर्म इक्वल होते हैं। यानी मैं यहां से ये कह सकता हूं, यहां से मैं ये कह सकता हूं कि यहां पे बेटा हमारे पास क्या है कि एस वन हमेशा ए वन के बराबर होगा, क्योंकि भाई जो फर्स्ट ये ए वन क्या है टर्म है और एस वन क्या है, एस मतलब सम योग, फर्स्ट टर्म का योग। तो भाई first, oh my god, oh my god, excitement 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 बेटा फर्स्ट टर्म कितना है पास में दो, यानी ए वन कितना है दो, और फर्स्ट टर्म का सम यानी एस वन भी कितना है पास दो ही तो है, जब दो ही तो दो दो है यानी कि दोनों बराबर है। समथिंग न्यू, समथिंग न्यू, मजा आ गया। अच्छा एस टू क्या है, यहां देखो ध्यान कितना लिखा टू, यानी कि स्टार्टिंग के दो टर्म का सम है। समझो समझो समझो, यानी स्टार्टिंग में एकदम हिंदी में लिखकर समझा रहा हूं, स्टार्टिंग से दो टर्म का सम, दो टर्म का सम है ये बेटा, ये दो टर्म का सम। जैसे मैं इस श्रेणी की बात करूं तो स्टार्टिंग से दो सम का सम, दो टर्म, तो एक टर्म ये, दो टर्म ये, कितना आंसर आएगा एस टू का छह आएगा।
भाई स्टार्टिंग दो टर्म का सम है ना ये, यानी कि दो और यहां से चार, तो दो चार छह आ जाएगा, ये छह आ गया हमारे पास में। अच्छा एस थ्री क्या है बेटा, स्टार्टिंग के देखो एस थ्री तीन क्या है, टर्म है, स्टार्टिंग के तीन टर्म एक दो तीन, यानी इनका सम निकालो तो छह चार दस दो बारह, यानी स्टार्टिंग से तीन टर्म का सम कितना आ जाएगा हमारे पास में, बारह आ जाएगा। इतनी बात समा गई, इतनी बात समा गई। अच्छा बहुत सुंदर आपने बात बताई सर आपने। अब मैं ये बताता हूं कि जो एस टू लिखा है, ये जो एस टू आया जिसकी वैल्यू छह आया है, इस एस टू को क्या, ये जो एस टू हमारे पास आया है, ये जो एस टू आया है, इसको मैं थोड़ा सा, अच्छा यहाँ पे देखो ध्यान से ए वन कितना हमारे पास आया है, इसको मैं ऐसे लिखूं, देखो ए वन का मान कितना हमारे पास में आया है, ए वन का मान बेटा हमारे पास में आया एस वन, ऐसे लिख सकते हैं। अच्छा मैं ए टू के मान को ऐसे लिखूं, एस टू माइनस का एस वन, फॉर्मूले बनाने जा रहे हैं। देखिए ए टू कितना है इस क्वेश्चन का, सेकेंड टर्म चार, तो देखो यहाँ पे चार लगा लिया, इक्वल टू एस टू कितना निकाला आपने, एस टू निकाला बेटा छह, ओ my God, oh my God, oh my God, oh my God. तो एस टू कितना बेटा है पास में है इस क्वेश्चन का, एस टू कितना है पास में है चार दो छह, दो टर्म का सम यानी छह, एस टू कितना है पास में है छह माइनस का एस वन कितना बेटा है पास में दो, छह में से दो निकल कितना बचा चार। वाह सर वाह, फॉर्मूला बन गया आपका तो ये, यानी जब ए टू की बात होगी तो S two minus S one कर लेंगे। अच्छा बेटे मैंने कहा कि आप मुझे ए थ्री यहां तक आ रहा होगा आई थिंक, मैंने कहा आप ए थ्री निकालो कैसे करोगे, क्या मैं इसको एस थ्री माइनस का एस टू नहीं लिख सकता? चेक करो आप, तुमको चेक करके दिखाएंगे। ए थ्री क्या है, तीसरा टर्म, एक दो तीन छह, छह आ गया। एस थ्री क्या है, तीन टर्म का योग, एक दो तीन, तो छह चार दस दो बारह, तीन टर्म का योग बारह आएगा, माइनस एस टू क्या है, दो टर्म का योग, यानी स्टार्टिंग है छह चार कितना आ जाएगा हमारे पास, छह आ जाएगा। बारह से छह निकल गया, छह इधर भी आ गया छह। भाई जब दोनों तरफ बराबर आया यानी फॉर्मूला काम करता है, फॉर्मूला काम करता है। इसके अलावा मैं कोई भी एक चीज नहीं, नहीं बताऊंगा आपको, ये लास्ट, इसके अलावा एक भी टॉपिक नहीं बता बताने के लिए। क्या कि जब केटा कोई पूछ ले ए वन कितना होता है तो आप इसको एस वन बताएंगे, यहां से निकाल रहे हैं निष्कर्ष। और कोई पूछे ए टू बताओ, ए टू, तो ए टू कितना हमारे पास होता है बेटा, एस टू माइनस का एस वन। इस पे सवाल एक्सरसाइज में आगे मिलेंगे, मैं पहले आपको बता दे रहा हूं। कोई बोले बेटा ए थ्री निकालो, ए थ्री, तो ये कितना हमारे पास हो जाएगा, देखिए ध्यान से, एस थ्री और यहाँ पे एस टू हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं आपसे ए फाइव पूछ लूं तो देखो ध्यान से, यहाँ जो है वही यहाँ है, बस उससे बाद में एक कम है। तो एस फाइव पूछूं, ए फाइव पूछूंगा तो ये हो जाएगा एस फाइव, ये एस है ये फाइव है, उसके बाद एस से क्या करेंगे, चार घटा देंगे। यानी कि ये प्रकार के फॉर्मूले हैं जो कि हमें टर्म, टर्म मतलब कि A one A two A three और बेटा हमारे पास में सम, सम मतलब कि S one S two three, उसमें रिलेशन बता रहा।
A one, A two, A three क्या है, टर्म है। A one, A two, A three, A five क्या है, टर्म है। और S one, S two, S three क्या है, ये सम है। जैसे मैं एस टू बोलता हूं तो स्टार्टिंग जो टू है उनका सम है। बेटा ये चीज याद रखना, इससे बहुत बढ़िया बढ़िया सवाल लगेंगे, बहुत बढ़िया बढ़िया सवाल लगेंगे। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो बेटा मैंने यहाँ पे आपको मेहनत करके गर्मी में बिल्कुल पसीने से लथपथ होकर के मैंने आपको इस ap चैप्टर की सारी ए टू जेड बातें बता दी हैं, पूरे बेसिक कवर करा दी है। अब मैं एक नई वीडियो आपके बनाऊंगा जिसमें मैं एनसीईआरटी के सोल्यूशन आपको कराऊंगा, फटाफट खटाखट लगाऊंगा। उससे पहले आप एक बार इसको लिख ले, घर पे रिवाइज कर ले, जिससे कि मेरी जब तक दूसरी वीडियो आए उससे पहले आपको सब बातें याद हो जाए, अच्छे से याद करके बैठ जाइए। और आपसे लास्ट में एक ये रिक्वेस्ट रहेगा बेटा, अब मैंने सीरीज स्टार्ट की है हाई स्कूल का, जितना इधर math चलता रहेगा उधर उधर मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री की वीडियो बनाना स्टार्ट करने जा रहा हूँ। रात में सारी क्लासें आपको लास्ट लास्ट रात का माहौल चल रहा आपको दिखाई पड़ रहा होगा, दिख रहा होगा शायद वीडियो से, चेहरे से। बेटा रात में जाग जाग के मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। बस आपको क्या करना, मेरे लिए, इस चैनल के लिए, इस चैनल की ग्रोथ के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को शेयर करना है प्लीज। ऐसा कंटेंट आपको इतने बेसिक तरीके से समझाने वाला नहीं मिलेगा पूरी यूट्यूब की जर्नी में। मैं आपके लिए करने आया हूँ, एक नई पहल चलाने आया हूँ। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर यानी कि शेयर करें, जिससे कि हम और आप सब लोग आगे बढ़ें और अच्छे से पढ़ाई करें। तो पढ़ाई करते रहें, बहुत ही जल्द मैं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ पहुँचता हूँ। जय हिंद।